नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जै और आप देख रहे हैं जैज दन्योज NCB के जोर्रल डारेक्टर समीरवान खेडे और उनके टीम के द्वारा एक बहुती बड़ी कारवाई की गई है और इस बड़ी कारवाई में एक बड़े अपराधी को ग्रपतार भी किया गया है लेकिन सबसे बड़ी बात कि इस अपराधी को ग्रपतार करते टाइम NCB के दो बड़े ओफिशर जो हैं वो घायल हो गए हैं उनके उपर हमला किया गया था अब आखिरकार क्या मामला है पूरा का पूरा इस वीडियो में आपको बताता हूँ तो अभी जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि सेक्टर 30 खार घर जो नभी मुंबई में है वहाँ पर एक बड़े अपराधी की मिलने की आसंका जताई गी थी इसके बारे में जो है NCB की टीम को कहीं से इनफॉर्मेशन मिली थी जिसके बाद NCB की टीम जो है वहाँ पर अपनी तरफ से ध्यान देने लगी और लगातार जो है अपराईज को पूरी तरह से घेर रही थी तो अभी अभी जो अपडेट आ रही इसमें बताया जा रहा है कि सैमॉल नाम के एक ब्यक्त को जो एक बड़ा अपराधी है ड्रक्स की सप्लाई कर रहा था पिछले काफी टाइम से उसको NCB की टीम ने गिरपतार कर लिया है लेकिन सबसे बड़ी बात कि इसमें बताया जा रहा है कि जिस टाइम सैमॉल को गिरपतार करने पहुची थी NCB की टीम उसी टाइम जो है सैमॉल ने अटेक कर दिया वो भी NCB के ओप्सर्स के ओपर ये एक नाई एरियन बंदा है और इसने जो है अटेक किया था जो NCB के ओप्सर्स हैं जिसके बाद जो ओप्सर्स हैं उनको काफी जहों पे चोट भी आई थी यही नहीं इसके पाद से काफी मात्रा में ड्रक्स भी पाया गया है और फाइनली जो है NCB की टीम ने इसको जो है गरपतार कर लिया है और अभी जो है इससे पोच्टाज चल रही है तो इसका जो बताया जा रहा है कि इसका जो है इंटरनेशनल कनेक्शन था और लगातार यह पिछले काफी टाइम से बाहर से ड्रक्स को लाकर इंडिया में सप्लाई करता था और धीरे धीरे करके पूरा हर एक जगा में इंडिया के हर एक स्टेट में जो है यह ले जाके सप्लाई करता था तो कहीं न कहीं से काफी बड़ी अपडेट आ रही है और जो एंसे बी कारवाई की गई है और यह जो Samuel है यह काफी टाइम से एक टिप था ऐसा नहीं कि अभी सडलनी आया लेकिन आपको बता दूँ कि पिछले कुछ टाइम से 22 जो इंटरनेशनल कनेक्शन जो नाजिरियन बेक्ट हैं उनको ग्रपतार किया गया है वो भी NCB की टीम के दोरा जो की काफी बड़ी बात ह कि इतने ज़्यादा लोग जो है वो नाजिरिया से इंडिया में आ रहे हैं और लगातार जो है ड्रक्स की सप्लाई कर रहे हैं आपका क्या ओपिनियन है आपनो ओपिनियन कमेंट बॉक्स मताएं और वीडियो को जाएश ज़्यादा सेयर करें